भीषण गर्मी से जूझ रहे भोपाल के लोगों को सोमवार सुबह राहत महसूस हुई, क्योंकि सोमवार से राजधानी भोपाल का मौसम जो है वो काफी हद तक बदल गया है। एक दिन पहले तक जहाँ भोपाल के लोग गर्मी और उमस से परेशान थे, वहीं सोमवार सुबह से मौसम ने करवट ले ली है। भोपाल में सुबह बारिश हुई है और उसके बाद से ठंडी हवाओं का दौर चल रहा है और कल तक जो बोट क्लब वीरान पड़ा हुआ था, वहां पे अगर आप देखें तो बड़ी संख्या में लोग आज पहुंच गए हैं झील किनारे, एक तरीके से घूमने के लिए निकल पड़े हैं। और यही वो इलाका है भोपाल का जहां पे लोग बड़ी संख्या में छुट्टी वाले दिन पहुंचते हैं मौसम को एंजॉय करने के लिए। तो कुछ लोग हैं, हम उनसे बात भी करते हैं। ये बताइए, भोपाल में आज का मौसम काफी बेहतर है कल के मुकाबले, आज किस तरीके से आप लोग आज बाहर निकल के इस मौसम का लुत्फ ले?
आज बहुत बहुत काफ़ी बेहतर मौसम अच्छा है इसलिए आए हैं यहाँ पे। थोड़ा सा कूलिंग काफ़ी अच्छा है, ठंडा मौसम है।
कल तक क्या स्थिति थी?
कल तक बहुत गर्मी थी, ह्यूमिडिटी भी बहुत ज़्यादा थी कल तक। आज का बेहतर है मौसम।
तो आप देख सकते हैं और ये तस्वीर जो है हम आपको दिखाते हैं। देखिए, कल जब यहाँ पे इतना गर्मी और उमस थी कि लोग बच रहे थे बाहर निकलने से, लेकिन आज सुबह से लोग जो हैं झील किनारे पहुंचना शुरू हो गए हैं और यही भोपाल की शान कहे जाने वाली वो झील है। जब भी भोपाल में मौसम बेहतर होता है तो लोग सबसे पहले इसी झील की ओर आते हैं, क्योंकि यहाँ किनारों पे बैठ करके ठंडी हवाओं का जो लुत्फ लेते हैं या फिर किसी को एकांत में समय बिताना होता है तो यही झील के किनारों को चुनते हैं। और यहाँ पे आज जब मौसम बदला है तो बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। भोपाल, इंदौर, उज्जैन समेत मालवा के कुछ इलाकों में आज सुबह बारिश हुई है। हालांकि अभी भी जो पूर्वी मध्य प्रदेश है, खासतौर से बुंदेलखंड और चंबल ग्वालियर का जो इलाका है, वहां पे अभी भी गर्मी बरकरार है। बुंदेलखंड में अभी भी जो अधिकतम तापमान है वो पैंतीस डिग्री तक, पैंतालीस छियालीस डिग्री तक जा रहा है, जो अभी भी बता रहा है कि मानसून की बारिश के लिए फिलहाल अभी थोड़ा इंतजार करना होगा, क्योंकि मौसम विभाग का मानना है कि मध्य प्रदेश में मानसून इस बार देर से प्रवेश करेगा और 15 जून तक जो मानसून मध्य प्रदेश में आ जाता था, इस बार वो फिलहाल गुजरात के ऊपर रुक गया है और अगले कुछ दिनों के बाद ही वो मध्य प्रदेश में दाखिल होगा। तो यानी मध्य प्रदेश के लोगों को भले ही मानसून की बारिश के लिए अभी कुछ इंतजार करना होगा, लेकिन प्री मानसून बारिश ने मध्य प्रदेश के लोगों को भीषण गर्मी और उमस से जो पिछले कई महीनों से जूझ रहे थे, उससे राहत जरूर दी है। रवीश पाल सिंह, भोपाल, आज तक।